आपके अपने YouTube channel में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज के video में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप एक एचएस के स्टूडेंट हो और इस साल आप क्लास ट्वेल्व का जो है वो एग्ज़ाम दिए थे और आपका रिज़ल्ट अगर आया है और अगर आपके रिज़ल्ट में कुछ प्रॉब्लम हो गया है, फॉर एग्जांपल आप फेल हो गए हो या आपका कोई भी सब्जेक्ट में इतना कम नंबर आ गया है जो आपको लग रहा है कि आपका नंबर ज़्यादा आना चाहिए था उस सब्जेक्ट में, फिर भी जो है उस सब्जेक्ट में आपका कम नंबर आ गया है, तो दोस्तों आज के video में हम लोग बात करने वाले हैं कि किस तरीके से आप अपने रिजल्ट को रिव्यू कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आप किस तरीके से अपने एचएस के रिजल्ट को जो है वो रिव्यू कर सकते हो। तो दोस्तों आपको पता है कि रिव्यू करने के लिए जो है आपको दो ऑप्शन मिलता है एचएस के रिजल्ट में, पीपीआर यानी पोस्ट पब्लिक रिव्यू और दोस्तों सॉरी पोस्ट पब्लिकेशन रिव्यू, और दोस्तों पीपीएस का भी ऑप्शन मिलता है पोस्ट पब्लिकेशन स्क्रूटिनी। जी हाँ दोस्तों, ये दो ऑप्शन आपको मिलता है। पीपीआर यानी पोस्ट पब्लिक रिव्यू उस वक्त किया जाता है जब आपके सब्जेक्ट में आपको ऐसा लगे कि आपका नंबर कम वगैरह आ गया है। फॉर एग्जांपल आप हिस्ट्री का एग्जाम बहुत अच्छा दिए थे या फिर आप अकाउंटेंसी का एग्जाम बहुत अच्छा दिए थे, आपको लग रहा था कि आपका सेवेंटी एट्टी आएगा, लेकिन आपका जो है रिजल्ट में आपका फिफ्टी या फिर फोर्टी फाइव वगैरह आ गया, तो आपको लग रहा है कि आपका एग्जाम बहुत अच्छा गया था पर आपको नंबर कम मिला है। तो दोस्तों आप अपना रिजल्ट का पीपीआर यानी पोस्ट पब्लिकेशन रिव्यू कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों जो दूसरा ऑप्शन मिलता है रिव्यू में वो है पीपीएस यानी पोस्ट पब्लिकेशन स्क्रूटिनी। जी हाँ दोस्तों, ये दूसरा ऑप्शन है कि अगर आप फेल वगैरह हो गए हो लेकिन आपको लग रहा है कि आप कोई भी सब्जेक्ट में फेल वगैरह नहीं हो सकते थे, आपका सब सब्जेक्ट का एग्जाम वगैरह जो है वो बहुत अच्छा तरीके से गया था, तो उस सिचुएशन में जो है आप अपने रिजल्ट को पीपीएस करवा सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अब बात करते हैं कि किस तरीके से जो है आप अपने रिजल्ट को पीपीआर या फिर दोस्तों पीपीएस करोगे। जी हाँ दोस्तों, अगर हम लोग नोटि नोटिफिकेशन के बारे में या नोटिस के बारे में बात करें तो दोस्तों West Bengal Council of Higher Secondary Education Board की तरफ से जो है पहले ही रिव्यू के लिए नोटिस आ चुका था, आपके स्क्रीन में नज़र आता होगा, चौबीस मई का ये नोटिस है। और दोस्तों रिज़ल्ट आपको हाथ में मिलने के पंद्रह दिन के अंदर, जी हाँ दोस्तों, जिस दिन आपको रिज़ल्ट मिला है, यानी आपको याद होगा कि थर्टी फर्स्ट मई को आप लोगों को रिज़ल्ट दिया गया था, यानी एक जून से लेकर पंद्रह जून तक आपके पास वक्त है, आपके पास समय है, आपके पास टाइम है। पंद्रह जून को मिड नाइट तक, जी हाँ दोस्तों, पंद्रह जून को मिड नाइट तक यानी बारह बजे से पहले तक आप अपना रिजल्ट का पीपीआर रिव्यू कर सकते हो, चाहे वो पीपीआर हो या फिर दोस्तों पीपीएस हो। तो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन में साफ-साफ दिखाई मिलता होगा। इसके अलावा दोस्तों आपको ये भी बता दिया गया है, साफ-साफ इन्फॉर्मेशन दे दिया गया है कि आपके रिजल्ट के मिलने के पंद्रह दिन के अंदर ही आपको ये रिव्यू करना पड़ेगा, उसके बाद आप नहीं कर सकते हो। और रिव्यू करने का एक ही मात्र वेबसाइट है जिसका नाम है W B C H S E dot G O W B dot G O V dot in. इसके अलावा और भी कोई वेबसाइट से जो है आपका रिव्यू नहीं होगा। इसके अलावा दोस्तों पीपीएस और पीपीआर यानी आपका रिजल्ट रिव्यू के लिए एक ही मात्र मोड है, वो है ऑनलाइन। ऑनलाइन के अलावा जो है आप अपना रिजल्ट रिव्यू नहीं कर सकते हो। रिजल्ट रिव्यू करने के लिए आपका रोल नंबर और आपका मार्कशीट नंबर होना ज़रूरी है। अगर आप किसी भी सब्जेक्ट का पीपीआर कराओगे तो पर सब्जेक्ट आपका वन फिफ्टी रुपीज़ करके लगेगा और अगर आप पीपीएस कराते हो तो पर सब्जेक्ट जो है वो आपका हंड्रेड रुपीज़ करके लगेगा। तो दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं कि किस तरीके से आप अपना रिज़ल्ट का रिव्यू करवा सकते हो। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले जो है आपको वेबसाइट ओपन कर लेना है। जहाँ दोस्तों अपना गूगल सर्च बॉक्स में जाना है और आपको टाइप करना है W B C H S E dot G dot W B dot G O V dot in. जी हाँ जी हाँ दोस्तों, W B C H S E dot W B dot G O V dot in. या फिर दोस्तों आप direct West Bengal Council of Higher Secondary Education board का ऑफिशियल वेबसाइट भी टाइप करोगे तो भी वेबसाइट ओपन हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों जब आपका वेबसाइट ओपन हो जाएगा और जब आप West Bengal Council of Higher Secondary Education board का वेबसाइट में चले जाओगे तो उसके बाद जो है आपको स्टूडेंट लॉगिन में क्लिक करना है। जी हाँ दोस्तों, आपको वहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन दिखेगा, रिजल्ट, नोटिफिकेशन, अचीवमेंट, ऐसा करके आपको बहुत सारा टीचर वगैरह का ऑप्शन मिलेगा। वहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखेगा स्टूडेंट लॉगिन का, तो आपको स्टूडेंट लॉगिन का ऑप्शन में क्लिक करना है। जैसे ही आप स्टूडेंट लॉगिन का ऑप्शन में क्लिक करोगे आपके सामने में ऐसा इंटरफेस खुलेगा और आपको अकाउंट ऑप्शन में चल जाना है। वहाँ पे वहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, न्यू एप्लीकेंट और ऑलरेडी ऑलरेडी रजिस्टर्ड, ये दो ऑप्शन आपको मिलेगा। तो वहाँ पे नीचे में आपको साइन अप या साइन इन का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों आपको साइन अप में क्लिक कर लेना है। जहाँ दोस्तों आप साइन अप में क्लिक करोगे, साइन अप में क्लिक करने के बाद जो है आपका सामने ऐसा इंटरफेस आएगा साइन अप में क्लिक करने के बाद। तो दोस्तों आपको जो है सिंपली वहाँ पे अपना ओ टी पी सेलेक्ट करना है, आपका रजिस्ट्रेशन, आपका जो है आपका रजिस्ट्रेशन नंबर वहाँ पे आपको देना है। देने के बाद जो है वो आपको ओ टी पी आएगा, जो भी इन्फॉर्मेशन मांगेगा वहाँ पे टाइप करने के बाद आप O T P O T P मांगेगा, ओ टी पी आपको दे देना है। उसके बाद फिर आपके सामने ऐसा इंटरफेस खुलेगा। इंटरफेस में आपको सेलेक्ट करना है कि आपका पीपीएस और पीपीआर दोनों में से कौन सा आपको करवाना है। जो भी आपको करवाना है, पीपीएस करवाना है या पीपीएस पीपीआर करवाना है, उसको आपको नीचे में ऑप्शन दिखता होगा, सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों प्रेस करके आपको आगे चले जाना है। उसके बाद दोस्तों आगे आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस खुलेगा जहाँ पे आपका मार्कशीट नंबर मांगेगा, आपका रोल नंबर मांगेगा और आपसे पूछेगा कि आप कौन कौन सब्जेक्ट में पीपीएस या फिर पीपीआर करवाना चाहते हो। तो आपको वहाँ पे सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेना है कि कौन सब्जेक्ट का आपको पीपीआर या फिर पीपीएस करवाना है। सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेने के बाद जो है नीचे में आपको प्रीव्यू का ऑप्शन मिलता है, वहाँ आपको जो है क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने में ऐसा इंटरफेस फिर से खुलेगा, वहाँ पे नीचे में आपको ऑप्शन दिखता होगा I accept that I have review the information in the form, उसमें आपको क्लिक करके अगर आपको कुछ एडिट करना है तो आप एडिट भी कर सकते हो। उसके बाद नीचे में पेमेंट का ऑप्शन आता होगा, आपको ऑनलाइन पेमेंट भी करना है। आपको बता दिए जैसा कि आपका पीपीआर के लिए पर सब्जेक्ट डेढ़ सौ और पीपीएस के लिए पर सब्जेक्ट एक सौ रुपया लगेगा। तो वहाँ पे आपको सेलेक्ट करके पेमेंट मोड सेलेक्ट करके आपको वहाँ पे पेमेंट कर देना है और वहाँ पे आपको पे करने के बाद आपका प्रोसेस जो है वो पूरा हो जाएगा और जल्दी जो है वो आपको आपका जो रिव्यू आप करा रहे हो उसका रिज़ल्ट आपको जल्दी आपके हाथ में मिल जाएगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो दोस्तों आगे भी ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर ले ताकि फ्यूचर में जब भी कोई नया वीडियो आएगा तो दोस्तों उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुँचे। और दोस्तों अगर आप इंस्टाग्राम या फेसबुक पे हैं तो आप दोस्तों वहाँ पे मुझे भी फॉलो कर सकते हो, क्योंकि वीडियो से रिलेटेड जो भी अपडेट रहता है वो मैं फेसबुक और इंस्टाग्राम दोनों जगह देता रहता हूँ। तो दोस्तों मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।